खबर इटावा से है, यहाँ पर सोनचंपा फिल्म में मुख्य भूमिका निभाने वाली बाल कलाकार स्कंदा राठौर के साथ हमारे संवाददाता शिव कुमार सिंह ने बातचीत की, जिसमें उन्होंने बताया कि हमें पढ़ाई के साथ साथ अपने अंदर छिपी हुई प्रतिभा को भी उपयोग करना चाहिए। उन्होंने फिल्म निर्माता राम जन्म सिंह को भी धन्यवाद दिया, जिन्होंने अपनी फिल्म में भूमिका का किरदार निभाने को दिया। इस फिल्म को अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल कोलकाता में भी पुरस्कार मिला है। इस फिल्म को राम जन्म सिंह ने बनाया है। वह इससे पहले भी कई फिल्में बना चुके हैं और पुरस्कार भी पा चुके हैं। उन्होंने बच्चों को लेकर ऐसी कई फिल्में बनाई हैं। राम जन्म सिंह ने जिन फिल्मों का निर्माण किया है वह किसी न किसी टॉपिक को लेकर बनाया है। उनकी हर कहानी में कुछ न कुछ सीख अवश्य होती है।
हर चीज़ सिर्फ़ तब तक चलती है जब तक उसे रोका ना जाए।
कौन रोकेगा इसे?
मैं रोकूँगी।
नमस्कार साथियों, मैं इटावा शिव कुमार सिंह, आप देख रहे हैं TV1 India News. आज हम आपकी मुलाकात इटावा में बनी सोनचंपा फिल्म में मुख्य भूमिका निभाने वाली स्कंदा राठौर से करा रहे हैं। इस फिल्म को अंतर्राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड में कलकत्ता में बेस्ट फिल्म का अवार्ड भी मिला है। ये आपको फिल्म कैसे मिली, क्या रीजन है आपका, कहाँ से आपको कैसे वो है?
इस फिल्म के जो डायरेक्टर हैं रामजन्म सर, उन्होंने ये फ़िल्म काफ़ी पहले सोच ली थी, लेकिन कुछ कारणों के तहत ये फ़िल्म नहीं बन पाई। और अभी जब इस पर चर्चा हुई तो मैंने तुरंत हाँ कर दिया और मेरे हिसाब से शायद रामजन्म सर के मन में सोन चंपा की भूमिका में मैं ही थी, इसीलिए उन्होंने मेरे से बार बार बोला।
सभी लोग आपको सोनचंपा के नाम से जानते हैं, आप कैसा महसूस करते हैं इसके बारे में?
मुझे काफ़ी अच्छा लगता है कि अगर मुझे कोई सोन चंपा बुलाए, क्योंकि अगर लोग ऐसे बोल रहे हैं तो इसका मतलब ये होता है कि मैंने अपनी भूमिका काफ़ी अच्छे से निभाई और ये सुनते ही मुझे काफ़ी अच्छा लगता है।
आपने इतनी एक्टिंग की है, अच्छी की है, आपकी एक्टिंग काफ़ी सराही गई है लोगों द्वारा जिनने मूवी देखी है, तो इसकी आपने बाकायदा कहीं ट्रेनिंग ली है या ये आपकी पहली मूवी थी?
ये मेरी पहली ही मूवी थी। मैंने अभी तक काफ़ी छोटे मोटे रोल करे हैं, लेकिन ऐसे मुख्य रोल मुझे आज तक नहीं मिला और इसमें काम करते हुए मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और अभी तो मैं एट्थ में ही हूँ, तो ट्रेनिंग तो नहीं, एक्टिंग बस मेरा पैशन है।
इस फिल्म कम काम करने का आपका अनुभव कैसा रहा और इस फिल्म से क्या सीख मिलती है, क्या सीख आप देना चाहते हैं बच्चों को?
इस फिल्म से मैं बस यही सीख देना चाहूँगी कि पढ़ाई ही सब कुछ नहीं होता। अगर तुम्हारे अंदर कोई हुनर है तो उसको बाहर लेकर आओ और सबको दिखाओ, क्या पता वो रंग लाए। और इस फिल्म से मुझे काफ़ी सारे अनुभव मिले। मैंने बहुत इंजॉय करा ये सब कुछ। मूवी बनाते हुए मैंने मतलब मैं बहुत लोगों से मिली, गाँव का वातावरण भी अलग होता है और मैंने बहुत इंजॉय करा। मैं पेड़ों पर झूली, लोगों के साथ गई, तो बस काफ़ी अच्छा लगा।
क्या आप इसी में आगे इसी क्षेत्र में बढ़ना चाहेंगे या कोई और भविष्य में योजना है?
अभी तो मैं अपनी शिक्षा पूरी करना चाहूँगी क्योंकि वो बहुत महत्वपूर्ण होती है। उसके बाद मैं देखती हूँ मुझे क्या करना है।
आपकी क्या हॉबी है, किस लाइन में आप क्षेत्र में जाना चाहती हैं?
मेरी हॉबी टेम्परेरी होती हैं, जैसे अभी मैंने कुछ दिन पहले लिखना ट्राई करा, मैंने एक कविता भी लिखी समय के ऊपर और डांस करना मेरी हॉबी है वैसे।
तो देखा आपने, इस स्कंदा राठौर ने मूवी में मुख्य भूमिका निभाई है और इसकी एक्टिंग काफ़ी सराही गई है। ऐसे बच्चों को मोटिवेट करना चाहिए जो भविष्य में आगे सफल हों और एक सीख दे सकें। इस मूवी के ज़रिए सीख दी गई है, उसी पर्पज़ से ये बनाई गई है और बच्चों को मोटिवेट करना ही चाहिए हर माँ बाप को। इस तरह बच्चे आगे भविष्य में बढ़ेंगे बिना किसी ज़ोर उसके। इटावा से कुमार, TV1 India News.
Etawah से शिव कुमार सिंह की रिपोर्ट, TV1 India News.